आओ इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। सीजीएल के प्री का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है 2024 का, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। गिवन है कि एक टैंक है, वो 45 मिनट्स लेता है और वो फिल हो जाता है दो पाइप से, जो कि आपके ए और बी। अब बोला कि जो पाइप बी है वो ट्वाइस एज फास्ट है ए से, ठीक है। चलो स्टार्ट करते हैं। हमें पता है एक पाइप मेरा ए है, पाइप ए है और एक मेरा पाइप बी है। हम अगर मान ले कि जो मेरा पाइप ए है, pipe A x litres, x litres भरता है पर मिनट, ठीक है। अब हमें यहाँ पे बोला गया pipe B fills the tank twice as fast, मतलब ये डबल भरेगा उसका जस्ट, तो ये कितना भरेगा, x litres, two x litres. मतलब अगर मैं इसको थोड़ा डायरेक्ट बताऊं, अगर पाइप ए 10 लीटर भर दे रहा है तो पाइप बी आपका डबल भरेगा जो 20 लीटर है, पर हमें यहाँ पे 10 20 तो दिया नहीं है, तो इसलिए मैंने इसका एक्स मान लिया और इसको मान लिया टू एक्स। अब बोला कि जब ए और बी साथ में काम करे तो पाइप ए काम करता है, ए जितना भरता है और बी काम करता है, और ये लोग लगातार 45 मिनट तक लगे रहते हैं, 45 मिनट तक ये लोग काम करते ही रहते हैं, तब जाके टोटल वर्क खत्म होता है। तो मैंने इसको एक मैथमेटिकल इक्वेशन में लिख दिया बहुत आसानी से। ए और बी काम करेंगे, ए अपना एक्स लीटर एक मिनट में भरेगा, बी अपना टू एक्स लीटर एक मिनट में भरेगा, और ये लोग कितने मिनट तक काम करते रहेंगे, 45 मिनट तक काम करते रहेंगे, तब जाके कहीं ना कहीं पूरा काम जिसे हम टोटल वर्क बोलते हो कंप्लीट होगा। तो ये हो जाएगा three x into forty five, यही हमारा टोटल वर्क हो जाएगा। अब बोला क्या गया, how much time in minutes will pipe A alone take to fill, ठीक है। एक फॉर्मूला जो आपको पता होना चाहिए, work is equals to efficiency into time होता है। हमें यहाँ पे समय ही निकालना कि अगर पाइप ए अकेले भरेगा तो कितना समय लेगा, तो यहाँ से टाइम अगर मैं निकालूं तो वर्क अपॉन एफिशिएंसी आ जाएगा। हमें पता है टोटल वर्क जो है वो कितना है, three x into forty five है, और जो ए अगर भरेगा तो ए की एफिशिएंसी कितनी है, सिर्फ एक्स है, मतलब ए सिर्फ एक्स भरेगा। तो यहाँ से हम टाइम कैलकुलेट कर लेंगे, कितना आ जाएगा, एक्स और एक्स तो डायरेक्ट कट जाएगा, 45 तिया कर दो तो 40 तिया 120 होता है और 5 तिया 15 हो गया, तो 135 मिनट वो अकेले ले लेगा, जो कि है इसका ऑप्शन नंबर ए। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर देना।